तो दोस्तों यह जो free dish setup box है वह ऑफ कंडीशन में है या ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए मैं आप लोगों को अपने सीरीज बोर्ड में यहाँ पर चेक करके दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर सप्लाई दे दिया है और इसका पावर बटन है दोस्तों वह ऑन है, फिर भी इसमें डिस्प्ले शो नहीं हो रहा है। तो आप यहाँ पर यह सोच रहे होंगे कि इसमें हो सकता है इसमें सप्लाई नहीं आ रहा होगा, तो मैं आपको सप्लाई भी चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पर हम शॉर्ट करें तो हमारा बल्ब जल रहा है, यानी कि इसमें सप्लाई आ रहा है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को इस video में बताने वाला हूं कि अगर free dish setup box आपका ऑफ कंडीशन में तो किस कंपोनेंट के खराब होने पर ऐसा होता है, मैं आपको इस video में बताने वाला हूं और उसका repair करके दिखाने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel electrical search. तो चलो तो video को स्टार्ट कर ही लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस सेटप बॉक्स का power supply है उसे यहाँ से बाहर निकालेंगे। और दोस्तों इस तरह से हमने बाहर निकाल दिया है power supply को। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके सभी कंपोनेंट को आपको देखकर अनुमान लगाना कि कौन सा कंपोनेंट खराब हो सकता है। दोस्तों आप देखा होगा कि कोई कंपोनेंट खराब होता है तो उसके सामने कालापन आ जाता है, तो इस प्रकार से आप देखकर भी अनुमान लगा सकते हैं। और वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस power supply में अधिकतर फॉल्ट यहाँ पर जो डायोड लगा होता है डीसी सेक्शन में वहाँ पर आता है, कोई डायोड खराब हो जाता है। और यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा होता है एक 450 वोल्ट का और एक 10 वोल्ट का, अधिकतर उसमें ही फॉल्ट आता है और इसमें ज़्यादा कुछ फॉल्ट नहीं आता है। दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो कैपेसिटर यहाँ पर लगा हुआ है यह हज़ार यू एफ दस वोल्ट का है और ये जो कैपेसिटर दोस्तों वह ऊपर से फूला हुआ हमें नज़र आ रहा है, यानी कि दोस्तों हो सकता है कि ये जो कैपेसिटर है वह वीक हो चुका होगा। तो हम आपको यहाँ पर दिखा देते हैं, इसका जो कैपेसिटर है ये वाला, इसका ऊपर वाली सतह ऊपर की ओर उभरा हुआ नज़र आ रहा है। हमें यह वीक लग रहा है, इसमें हमें डाउट लग रहा है, तो हम इसको आगे चेक करके देखेंगे तो जिससे कि पता चल जाए कि यह वाकई में ख़राब है या नहीं। अगर दोस्तों ये कैपेसिटर ख़राब नहीं होता है, इसके चेंज करने पर भी problem सॉल्व नहीं होता, तो हम क्या करेंगे, इसका डीसी रेंज, डीसी सेक्शन में जो डायोड है उसे चेक करेंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पर देख सकते हैं इसमें 5 वोल्ट आता है, सेकेंड नंबर में ग्राउंड, थर्ड नंबर में 24 वोल्ट और फोर्थ नंबर में 12 वोल्ट आता है और फाइव नंबर में ग्राउंड होता है और छठवें नंबर में इसका जो दोस्तों होता है 3.3 वोल्ट। दोस्तों इस प्रकार से आपको डीसी आउटपुट वोल्ट चेक करने में इतना वोल्ट आपको मिलता है। तो हम यहाँ पर अलग से वायर लगा लेते हैं इसको सप्लाई देने के लिए। और आपको मल्टीमीटर लेना है दोस्तों, और मल्टीमीटर को डीसी रेंज 200 के रेंज में आपको सेट करके रखना है। तो यहाँ पर सप्लाई आ रहा है कि नहीं उसे हम चेक कर लेते हैं। इसको सप्लाई तो दे दिया है, तो यहाँ पर हम शॉर्ट करके देखते हैं तो इसमें सप्लाई आ रहा है, हमारा switch board का बल्ब जल रहा है। तो आपको क्या करना है, मल्टीमीटर से चेक करना है। तो दोस्तों आपको शुरू से आप नहीं तो दो सेकेंड नंबर का ग्राउंड होता है और इधर से सेकेंड नंबर का ग्राउंड होता है। तो आपको एक प्रॉप को ग्राउंड में रखना है और दूसरे प्रॉप को यहाँ पर जहाँ पर पाँच वोल्ट मिलता है वहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर हमें पाँच वोल्ट मिल रहा है, जहाँ पर पाँच वोल्ट मिलना चाहिए। अब यहाँ पर चौबीस वोल्ट में देखते हैं तो हमें यहाँ पर चौबीस वोल्ट की जगह चौबीस वोल्ट मिल रहा है। अब हम बारह वोल्ट में देखते हैं तो हमें बारह वोल्ट की जगह यहाँ पर हमें अट्ठारह वोल्ट शो हो रहा है, यानी कि दोस्तों हमें यहाँ पर फॉल्ट नजर आ रहा है। और यहाँ पर तीन दशमलव तीन वोल्ट में हमें चार दशमलव तीन वोल्ट मिल रहा है। तो दोस्तों हमें चेक करने पर यह पता चला कि यहाँ बारह वोल्ट में फॉल्ट नज़र आ रहा है।
जो 12 वोल्ट है दोस्तों उसमें हमें 18 वोल्ट मिल रहा है। यानी कि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 12 वोल्ट में जब भी फॉल्ट आता है तो अधिकतर फॉल्ट है दोस्तों मैंने जो आपको कैपेसिटर बताया है जो 10 वोल्ट का वही ख़राब होता है, और या उसके ख़राब नहीं होने पर उसके सामने जो डायोड लगा हुआ रहता है वह ख़राब होता है, तभी ये जो 12 वोल्ट का जो सेक्शन है वहाँ पर फॉल्ट आता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से इस कैपेसिटर को जो हमें वीक लग रहा है 10 वोल्ट का, उसे यहाँ से रिमूव कर लेते हैं और यहाँ पर दूसरा कैपेसिटर लगाएंगे और देखेंगे कि क्या इसका problem है वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो आप देख सकते हैं इसका जो कैपेसिटर वह ऊपर से फूला हुआ नज़र आ रहा है। तो हम इसे चेंज करेंगे। तो हम हमारे पास दूसरा power supply है ख़राब वाला, जिसमें का हमने सेम वैल्यू का कैपेसिटर है उसे निकाल कर रख लिया है। इस तरह से आप देख सकते हैं। और यह भी हज़ार यू एफ दस वोल्ट का है सेम वैल्यू का। तो हम इसे प्लस को प्लस माइनस को माइनस में देख कर लगाएंगे। तो दोस्तों ये जो power supply बोर्ड है उसमें जो वाइट सिरा है वह माइनस का होता है, उसी प्रकार से जो कैपेसिटर है दोस्तों उसमें भी वाइट सिरा होता है वह भी माइनस का होता है। तो आप, तो आपको माइनस को माइनस में रखकर इस तरह से यहाँ पर सोल्डिंग आयरन की मदद से यहाँ पर सोल्ड कर देना है। तो इस तरह से हमने यहाँ पर इस कैपेसिटर को चेंज कर दिया है। अब दोस्तों चेंज करने के बाद भी अगर हमारे setup box power supply का problem सॉल्व नहीं हुआ तो हम, हम क्या करेंगे, इस डीसी सेक्शन में जो सारे डायोड लगा हुआ है उसे चेक करना होगा और जो डायोड ख़राब निकलेगा उसे चेंज करेंगे तो 100% हमारा power supply का जो फॉल्ट है वह सॉल्व हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर इसे सप्लाई दे दिया है। अब हम यहाँ पर इसका डीसी आउटपुट वोल्ट चेक करेंगे। तो एक प्रॉप को ग्राउंड में रखते हैं, यहाँ पर 5 वोल्ट में चेक करते हैं तो यहाँ पर हमें 5 वोल्ट मिल रहा है और यहाँ पर दोस्तों हमें 24 वोल्ट की जगह 19 वोल्ट मिल रहा है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 19 वोल्ट में भी आपका power supply काम करता है। और दोस्तों यहाँ पर 12 वोल्ट की जगह हमें 14.4 वोल्ट मिल रहा है, यानी कि इसमें जो 18 वोल्ट आ रहा था, ज़्यादा वोल्ट आ रहा था, वह वोल्ट कम हो चुका है, यानी कि इसका जो problem है सॉल्व हो चुका है। मैं आपको बता दूं कि ये जो दोस्तों 12 वोल्ट भले ही इसमें लिखा हुआ रहता है, बट इसमें 12 जरूरी नहीं है, इसमें 11 भी मिलता है और 12, 13, 14, 15 तक मिल जाता है। तो दोस्तों 15 तक वोल्ट मिलता है तो आपका power supply काम करता है अच्छे से, और उससे ज़्यादा होता है तो power supply काम नहीं करता है। तो इस तरह से दोस्तों हमने इसको जो 12 वोल्ट का फॉल्ट है उसे सॉल्व कर दिया है। अब इसको सप्लाई भी यहाँ पर इसमें कनेक्शन कर दिया है। अब हम इसे सीरीज बोर्ड के में सप्लाई देंगे इस सेटअप बॉक्स को। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका जो डिस्प्ले वह शो नहीं हो रहा था, वह ऑन हो चुका है। तो दोस्तों इसका problem है वह इस तरह से सॉल्व हो चुका है। तो आप भी इस तरह से अपने सेटअप बॉक्स का ऑफ कंडीशन में हो तो इस तरह से उसको problem को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।